Hi guys, welcome back to my channel. तो हम लोगों का Algebraic extension वाला टॉपिक चल रहा है, जिसके अंडर हम लोग हमारी तीन थ्योरम कवर कर चुके हैं और आज हम लोग हमारी फोर्थ थ्योरम को कवर करेंगे। फोर्थ थ्योरम को स्टार्ट करने से पहले एक टर्म है फाइनाइटली जनरेटेड एक्सटेंशन, जिसका मतलब आप लोगों को पता होना चाहिए। वैसे तो मैं स्टार्टिंग में इस टॉपिक के ऊपर एक सेपरेट वीडियो बना चुकी हूँ, बट स्टिल हम लोग इसको एक बार आज ब्रीफ में फिर से डिस्कस कर लेते हैं, बिकॉज फोर्थ थ्योरम को करने के लिए आपको इसका मतलब है जो वो पता होना चाहिए। तो सबसे पहले इसकी डेफिनेशन देखते हैं। An extension E of F is called finitely generated extension if there exists a finite number of elements u1, u2 up to ur in E. तो कहते हैं अगर हमारे पास सपोज कोई एक एक्सटेंशन गिवन है E F की, यानी कि E अगर फील्ड है तो F कोई सब फील्ड है E का, ठीक है। हम E को फाइनाइटली जनरेटेड एक्सटेंशन तब बोलेंगे अगर इसके अंदर कुछ finite number of elements present हो। उन एलिमेंट्स को हम लोगों ने u1, u2 up to ur consider किया, such that smallest subfield of E containing F and all the elements is E itself. कहते हैं कि एक कोई E हमारे पास फाइनाइटली जनरेटेड एक्सटेंशन तब होगा अगर उसकी हम लोग कोई सबसे स्मॉलेस्ट सबफील्ड कंसिडर करें और उस स्मॉलेस्ट सबफील्ड में F हो और E के सारे के सारे एलिमेंट्स प्रेजेंट होना और वापस से हमारे पास जो रिजल्ट आए वो E इटसेल्फ आए, यानी कि स्मॉलेस्ट सबफील्ड जिसमें F हो और E के ही सारे एलिमेंट्स हो और वो वापस से हमारे पास क्या बन जाए E खुद, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, फाइनाइटली जनरेटेड एक्सटेंशन। इसको लिखने का तरीका ये है, यानी कि E इक्वल्स टू F और F में हम लोगों ने वो सारे एलिमेंट्स एडजंक्ट करवाए हैं जो कि E में प्रेजेंट है। इसको एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। हम लोगों ने कोई दो फील्ड कंसिडर कर लिए, R और C। R मेरे पास रियल का फील्ड है और C मेरे पास कॉम्प्लेक्स नंबर्स का फील्ड है। अब हमें ये चीज़ पता है कि जो कॉम्प्लेक्स नंबर्स हैं वो एक्सटेंशन है R के एलिमेंट्स का, ठीक है। अब सपोज करो मैंने कोई एक एलिमेंट आयोटा ले लिया जो कि C को बिलोंग करता है, मैंने रियल के एलिमेंट में आयोटा को एडजंक्ट करवाया तो रिजल्ट जो मेरे पास एट द एंड बनेगा उसमें आयोटा प्रेजेंट होगा। अब अगर वो आयोटा रिजल्ट में प्रेजेंट है, इट मीन्स वो किसको बिलोंग कर रहा है, वापस C को बिलोंग कर रहा है रिजल्ट। यानी कि स्टार्ट मैंने एलिमेंट लिया था कॉम्प्लेक्स का, उसको मैंने एडजंक्ट करवाया रियल में और वापस से मेरे पास क्या बन गया, C बन गया। इट मीन्स मेरा जो C है वो फाइनाइटली जनरेटेड एक्सटेंशन है किसका, रियल नंबर R का। ठीक है गाइस, तो ये थी मेरे पास डेफिनेशन फाइनाइटली जनरेटेड एक्सटेंशन की। अब हम लोग इस पे बेस्ड हमारी नेक्स्ट थ्योरम स्टार्ट करते हैं। गाइज ये जो थ्योरम हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं ना, ये इंपॉर्टेंट थ्योरम है, तो आप लोग इसको स्टार मार्क कर लेना, ठीक है।
Let E equals to F u one u two up to u r be a finitely generated extension of F. तो सबसे पहली चीज़ जो हमें गिवन है कि ई कोई मेरे पास फाइनाइटली जनरेटेड एक्सटेंशन है किसकी, एफ की। ये चीज़ सबसे पहले हमें गिवन है। Such that each u i where i varies from one to up to r is algebraic over r, sorry algebraic over F. तो सेकंड चीज़ अब हमें क्या गिवन है कि हमारे पास जितने भी ई के एलिमेंट्स हैं, यानी कि u one u two up to u r, सारे के सारे algebraic हैं किसके ऊपर, एफ के ऊपर। तो मतलब हमें दो चीज़ें गिवन है, एक तो पहली कि ई मेरे पास एक फाइनाइटली जनरेटेड एक्सटेंशन है एफ का, दूसरी चीज़ हमें गिवन है कि हर एक यू आई, हर एक यू आई algebraic है किसके ऊपर, एफ के ऊपर। तो अब हमें प्रूफ क्या करके देना है कि जो मेरा ई है वो एक फाइनाइट एक्सटेंशन है किसकी, एफ की, और अगर ये फाइनाइट एक्सटेंशन है तो हमें प्रूफ करके देना है कि ये एक algebraic extension भी होगा एफ के ऊपर। हम लोगों ने हमारी प्रीवियस थ्योरम जो की थी, आई थिंक सेकंड नंबर पे थ्योरम की थी कि every finite extension is algebraic extension but the converse is not true, यानी कि हर फाइनाइट एक्सटेंशन algebraic extension होती ही होती है, ठीक है, लेकिन हर algebraic extension finite extension हो ये ज़रूरी नहीं है। इट मीन्स हमारा प्राइम फोकस कहाँ पे होगा, हमें प्रूव करके देना होगा कि ई है मेरा वो फाइनाइट एक्सटेंशन है एफ का। अगर हम लोगों ने ये चीज़ प्रूव करवा दी ना तो with the help of that result हम लोग ये चीज़ बोल सकते हैं कि ई है जो मेरा वो algebraic extension भी होगा एफ का। ठीक है गाइस, तो ये थी मेरी स्टेटमेंट जिसमें हमें दो चीज़ें गिवन है और हमें ये तीसरी चीज़ है वो प्रूफ करके देनी है। अब हम लोग इसका प्रूफ देखते हैं। इसको प्रूफ करने के लिए ना हमें एक और रिजल्ट है ये समझना होगा कि ये है क्या। ठीक है, an element in E is algebraic over a field F. ठीक है, तो इसको डायग्राम के थ्रू मैं पहले एक्सप्लेन करती हूँ। कहते हैं कि ई कोई एक एक्सटेंशन है मेरे पास जो कि किसकी एक्सटेंशन है, एफ की एक्सटेंशन है। ठीक है, कहते हैं an element in E is algebraic over a field F, then trivially it is algebraic over any field K such that F is contained in K and K is contained in E. ठीक है, तो अब इसका क्या मतलब है कि हमारे पास के कोई एक एक्सटेंशन है एफ की, ई फर्दर एक्सटेंशन है के की। हम लोगों ने क्या किया, एक एलिमेंट सेलेक्ट कर लिया यू जो कि किसको बिलोंग कर रहा है, ई को, और हमें इस स्टेटमेंट में गिवन है कि हर एक जो भी एलिमेंट ई में बिलोंग करेगा वो algebraic है किसके ऊपर, फील्ड एफ के ऊपर। तो इट मीन्स यू मेरा ई को बिलोंग कर रहा है, इट मीन्स यू मेरा क्या है, algebraic है किसके ऊपर, एफ के ऊपर। ठीक है, अब इनका कहने का क्या मतलब है कि अगर मेरे पास कोई एक एलिमेंट है ई का, वो अगर एफ के ऊपर algebraic है तो अगर इन दोनों के बीच में भी कोई फील्ड आएगा ना तो यू है जो वो उस फील्ड के ऊपर भी algebraic होगा। यानी कि अगर यू मेरा डायरेक्ट एफ के ऊपर algebraic है तो वो बीच में आने वाली जो के फील्ड है इसके ऊपर भी algebraic होगा।
ठीक है, तो अब hence there exist polynomial which belongs to f x and p u equals to zero. अब हम लोग क्या करेंगे, इसके ऊपर डेफिनेशन अप्लाई करेंगे, किसकी, Algebraic extension की डेफिनेशन को अप्लाई करेंगे। अब इस डेफिनेशन के अकॉर्डिंग अगर मेरे पास कोई भी एक फील्ड का एलिमेंट सब फील्ड के ऊपर algebraic होता है ना, तो एक कोई पॉलिनॉमियल हमारे पास पी एक्स एग्जिस्ट करती है जो कि उसी फील्ड में से बिलोंग कर रही है, ठीक है। प्लस जो एलिमेंट है ना, अगर हम लोग उसको हमारी इस पी एक्स में एक्स की जगह पे रिप्लेस करके अगर मैं यू को सब्सटीट्यूट करवाऊँ तो जो पॉलिनॉमियल को सॉल्व करने के बाद रिजल्ट आएगा वो ज़ीरो आएगा, यानी कि यू क्या है मेरा रूट कहलाएगा पी एक्स का। तो इट मीन्स पी यू, मैंने एक्स की जगह पे जब यू को सब्सटीट्यूट किया तो रिजल्ट क्या आया, ज़ीरो आया। तो मैंने यहाँ पे अभी सिर्फ Algebraic extension की क्या की है, डेफिनेशन अप्लाई किया। And according to above result one, according to this result हमें ये चीज़ गिवन है कि जो मेरा एफ है वो किस में कंटेंड है, के में कंटेंड है, ठीक है। दिस इम्प्लाइज एफ एक्स भी के एक्स में कंटेंड होगा। अगर एफ कंटेन कर रहा है के में तो एफ एक्स भी तो बिलोंग करेगा के एक्स को। और अब इसके अकॉर्डिंग पी एक्स है मेरा वो एफ एक्स में बिलोंग कर रहा है, तो डेफिनेटली जो मेरा पी एक्स है वो के एक्स में भी तो आएगा, क्योंकि एफ एक्स है मेरा वो कहाँ से आ रहा है, के एक्स में से आ रहा है। और पी एक्स किसका, किसकी पॉलिनॉमियल है, एफ एक्स की पॉलिनॉमियल है, तो डेफिनेटली पी एक्स के एक्स की भी पॉलिनॉमियल होगी, ठीक है। Therefore each U I is algebraic over E I minus one where I varies from one to up to R. तो अब ये क्या बोल रहे हैं, कहते हैं देयरफॉर हर एक U I, U one, U two, U two up to U R, हर एक algebraic होगा किसके ऊपर, ई आई माइनस वन के ऊपर, with E naught is equals to F, also E I is equals to E I minus one, जिसमें हम लोगों ने सारे के सारे यू आईज को क्या है किया है, एडजंक्ट करवाया। अब इस लाइन का क्या मतलब है, हम लोग इस डायग्राम के थ्रू समझते हैं। हम लोगों ने क्या किया, हमें गिवन था कि मेरे पास ई है वो किसकी एक्सटेंशन है, एफ की एक्सटेंशन है। हम लोगों ने क्या किया, एफ को एक नेम दे दिया ई नॉट. यहाँ पे देखो, जैसे यहाँ पे हम लोगों ने किया, एफ को हम लोगों ने क्या नेम दिया, ई नॉट नेम दे दिया यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद इस हमने क्या किया, अब सेकेंड स्टेप में हम लोगों ने एफ के अंदर यू वन को एडजंक्ट करवा दिया, तो एफ यू वन को हम लोगों ने नेम दे दिया E one. Similarly third step में हम लोगों ने यू टू को एडजंक्ट करवाया और इस पूरी टर्म को नेम दे दिया ई टू। थर्ड में हम लोगों ने यू थ्री को करवाया और इस पूरी टर्म को नेम दे दिया ई थ्री। अब सो ऑन जब आप चलते जाओगे तो एंड में मेरे पास कौन सा एलिमेंट बना, यू आर. तो मैंने अब सबसे लास्ट में यू आर को एडजंक्ट करवाया और इस पूरी टर्म को हम लोगों ने नेम दे दिया ई आर, और ई आर को फर्दर हम लोगों ने ई दे दिया क्योंकि हम लोग इस डायग्राम के अकॉर्डिंग हम लोगों ने इसमें चेंजेस किए हैं, ठीक है।
तो अब इतना पोर्शन आप लोगों को क्लियर होगा आई होप, ठीक है। अब आ जाओ नेक्स्ट। अब ऑल्सो के बाद जो ये टर्म लिखी है ना, अब इसको समझते हैं कि ये क्या है। जब आप आई को वन यहाँ पे पुट करोगे तो मेरे पास ये चीज़ बनेगी, आई की जगह पे one, one minus one zero और यहाँ पे भी वन, यानी ई वन है मेरा, ई वन ये रहा, ये किसके इक्वल है, ई नॉट यू वन। अब इसका क्या मतलब है कि जो मेरा ई वन है ये किस पे डिपेंडेंट है, ई नॉट पे डिपेंडेंट है, यानी कि मेरे ई वन क्या है, किसकी, किसके ऊपर algebraic है, ई नॉट के ऊपर। सिमिलरली जब आप यहाँ पे आई को टू पुट करोगे तो ये चीज़ आएगी, इट मीन्स मेरा यू टू किस, किसके ऊपर algebraic है, ई वन के ऊपर algebraic हो गया। सिमिलरली यू थ्री मेरा किसके ऊपर algebraic आएगा, ई टू के ऊपर। फिर you four you E three के ऊपर आएगा। सिमिलरली जब आप कंटिन्यू करते जाओगे इस चेन को, मेरा जो यू आर होगा वो किसके ऊपर algebraic होगा, यू आर माइनस वन के ऊपर algebraic होगा अकॉर्डिंग टू दिस कंडीशन, ठीक है। तो अब नेक्स्ट यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, here U one is algebraic over F. हम लोगों ने यही चीज़ प्रूफ करवाई यहाँ पे कि यू वन क्या है, वो algebraic है एफ के ऊपर, एफ ही ई नॉट के इक्वल है ना, तो डेफिनेटली वो एफ के ऊपर हो गया algebraic. Similarly U two is also algebraic over F. अब हम लोग क्या करेंगे, इस रिजल्ट को अप्लाई करेंगे दोबारा से। कैसे, हाँ, अब जो मेरा यू वन है वो तो algebraic है एफ के ऊपर, ठीक है, इसके बीच में कोई फील्ड आ रही है, नहीं आ रही है, तो चलो इसका तो बात यहीं पे ख़त्म हो गई। अब यू टू को देखो, यू टू है मेरा वो किसके ऊपर algebraic हम लोगों ने प्रूफ करवाया, E one, sorry U two मेरे पास किसके ऊपर algebraic आया, एफ के ऊपर, ठीक है। तो अब अकॉर्डिंग टू दिस रिजल्ट अगर मेरे पास ई टू algebraic है एफ के ऊपर, तो बीच में अगर कोई भी फील्ड आएगी तो वो उसके ऊपर भी तो algebraic होगा। तो इट मीन्स हम, मैंने प्रूफ करवाया कि मेरा यू वन है वो एफ के ऊपर क्या है, algebraic है, यू टू मेरा एफ के ऊपर algebraic है, यू थ्री भी मेरा एफ के ऊपर algebraic है, and so on till last U R, सबके सब मेरे पास क्या है, algebraic है एफ के ऊपर। तो डेफिनेटली अगर यू टू मेरे पास एफ के ऊपर algebraic है तो अकॉर्डिंग टू रिजल्ट वन यू टू मेरा ई वन के ऊपर भी algebraic होगा। तो यही चीज़ यहाँ पे लिखी हुई है। Similarly U two is also algebraic over F, but by result one U two is also algebraic over E one, ठीक है। Similarly U three is also algebraic over E two, U four किसके ऊपर algebraic हो जाएगा, ई थ्री के ऊपर हो जाएगा, एंड सो ऑन। इस तरीके से हमारी पूरी चेन चलती जाएगी। आई होप आप लोग को यहाँ तक चीज़ें क्लियर हों। हम लोगों ने स्टार्टिंग में प्रूफ करवाया, सबसे पहले तो इस रिजल्ट को हम लोगों ने एक्सप्लेन किया, ठीक है। उसके बाद हम लोगों ने क्या किया, इसी को आगे कंटिन्यू करवा के चेन ड्रॉ करवाई सारी की सारी, और इसी रिजल्ट को अप्लाई करवा के हम लोगों ने हर एक एलिमेंट को उसकी प्रीवियस फील्ड के ऊपर क्या करवाया, algebraic प्रूफ करवाया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, एक और रिजल्ट देखेंगे यहाँ पे। ये जो रिजल्ट हम लोग अब स्टडी करेंगे ना, इसका प्रूफ मैं हमारे पिछले लेक्चर में कंप्लीट करवा चुकी हूँ, ठीक है। तो आप लोग, अ, उसको रेफर कर सकते हो। जहाँ जो भी रिजल्ट्स मैं यहाँ पे करवा रही हूँ ना, एक्सेप्ट रिजल्ट वन, इसका प्रूफ हम लोगों ने नहीं किया। रिजल्ट टू और एक और रिजल्ट आएगा रिजल्ट थ्री, इन दोनों का प्रूफ मैं पहले करवा चुकी हूँ, जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है, आप लोग उसको रेफर कर सकते हो वहाँ पे, ठीक है। तो अब रिजल्ट टू देखते हैं। If K is an extension of F, तो हमें सबसे पहले यहाँ पे क्या गिवन है कि के कोई मेरे पास एक एक्सटेंशन है किसकी, एफ की। हमें ये चीज़ गिवन नहीं है कि के है वो फाइनाइट एक्सटेंशन है या वो Algebraic extension है, ऐसा कुछ गिवन नहीं है। हमें सिर्फ ये बोला गया है कि के है वो कोई एक्सटेंशन है एफ की, ठीक है। Then U belongs to K is algebraic over F. तो कहते हैं देन, कहते हैं एक कोई एलिमेंट ले लो यू जो कि के में से बिलोंग कर रहा है, कहते हैं ये एलिमेंट यू एफ के ऊपर Algebraic तब होगा जब आप एफ के अंदर यू को एडजंक्ट कराओगे और जो at the end F U बनेगा वो खुद Algebraic extension होना चाहिए एफ का। कहते हैं अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई है ना तो तभी सिर्फ यू मेरा Algebraic होगा एफ के ऊपर। एंड सिमिलरली ये वाइस वर्सा केस भी है, इसका कन्वर्स भी है कि अगर ये चीज़ होल्ड कर रही है तब ये चीज़ होगी, अगर ये चीज़ होल्ड करेगी ना तो ये चीज़ भी होगी, ठीक है। तो अब इस रिजल्ट को जब हम लोगों ने हमारे लास्ट लेक्चर में प्रूफ किया था ना, तो हम लोगों ने ये चीज़ प्रूफ की थी कि इसकी जो डिग्री है या फिर इसकी डायमेंशन है वो फाइनाइट है, ठीक है। तो एक बार हम लोग वो भी देख लेते हैं। तो गाइज़ ये, ये से, अ, सेम थ्योरम है हमारी जिस, जिसका रिजल्ट हम लोगों ने वहाँ पे अभी लिखा है। तो उसको जब हम लोग प्रूफ करवा रहे थे ना, तो यहाँ पे हम लोगों ने ये चीज़ प्रूफ करवाई थी कि जो डिग्री है ना एफ यू की ओवर एफ वो फाइनाइट है, उसको हम लोगों ने एन से डिनोट करवाया था, ठीक है। और ये फाइनाइट कैसे आई थी, हम लोगों ने इसकी एक बेसिस ली थी जिसमें एन नंबर ऑफ एलिमेंट्स थे, ठीक है। और डिग्री या फिर आप डायमेंशन बोल लो, वो उसका, उसकी डेफिनेशन क्या है, number of elements which are present in the basis, मतलब जितने एलिमेंट्स बेसिस में प्रेजेंट होंगे ना वही हमारी डिग्री होगी। तो यहाँ पे मेरे पास मेरे बेसिस में एन एलिमेंट्स प्रेजेंट थे, ठीक है। तो इसलिए हम लोगों ने क्या किया था, इसकी डायमेंशन या फिर डिग्री बोल लो, हम लोगों ने उसको फाइनाइट यहाँ पे लिया था, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, इस चीज़ को डायरेक्टली वहाँ पे यूज़ करने वाले हैं। देयरफॉर बाय रिजल्ट टू, अब हम लोगों ने क्या किया, बाय रिजल्ट टू हम लोगों ने ई आई माइनस वन, जिसमें हम लोगों ने सारे के सारे यू आईज को क्या कराया, एडजंक्ट करवाया है, इसकी degree over E I minus one हम लोगों ने एन आई सपोज कर ली, ठीक है। अब हमें ये चीज़ ऑलरेडी पता है कि जो ये चीज़ है वो ई आई के इक्वल है, तो मैं डायरेक्टली इसकी जगह पे ई आई सब्सटीट्यूट कर दूंगी यहाँ पे, तो मेरे पास ये चीज़ बनी। ये भी फाइनाइट होगी क्योंकि ये भी तो एन आई ही है ना एट द एंड, ठीक है। Now let us calculate the dimension of E over F. अब हमें क्या करना है, ई ओवर एफ हमारी जो डायमेंशन है वो कैलकुलेट करके देनी है। तो इसको लिखने के लिए सिम्बॉलिकली हम लोग इसको इस तरीके से डिनोट करते हैं, ई ओवर एफ, इसका मतलब ये है। अब हम क्या करेंगे, इसको डिफरेंट डिफरेंट छोटे छोटे चंक्स में डिवाइड करते हैं, ठीक है। अब सबसे लास्ट टर्म मेरी कौन सी है, ई है। अब इससे प्रीवियस टर्म कौन सी थी, ये जो ई है वो किसके इक्वल है, ई आर के इक्वल है। इसके नीचे वाली टर्म कौन सी थी, ई आर माइनस वन। तो इट मीन्स यही चीज़ हम लोगों ने यहाँ लिखी है, that is E over E R minus one, यानी कि इसके पीछे वाली एक टर्म, ठीक है। अब ई आर माइनस वन के पीछे कौन सी थी, ई आर माइनस टू, तो सेकंड बॉक्स में मेरे पास ये आ गई। सिमिलरली जब आप इस चेन को कंटिन्यू करते जाओगे, ठीक है, तो इट मीन्स जब हम लोग इस सीरीज़ को कंटिन्यू करते जाएंगे ना, तो लास्ट में हमारे पास ई वन और एफ बचेगा। तो इट मीन्स ये क्या आएगा, लास्ट जो चंक आएगा मेरा वो क्या आएगा, ई वन ओवर एफ, यही है, क्योंकि हम लोगों ने क्या किया, फर्स्ट उसके प्रीवियस वाली टर्म, ठीक है, आ गई, फिर सेम ये रिपीट और उसके पीछे वाली टर्म, एज इन करते करते हम लोग जब लास्ट तक पहुंचेंगे तो मेरे पास ई वन ओवर एफ आएगा। अब हम क्या करेंगे, हम लोग देखेंगे इनकी डिग्रीज लिखेंगे सबकी, तो लेफ्ट हैंड साइड तो एज इट इज़ लिख दी हम लोगों ने। अब आप देखो यहाँ पे, यहाँ पे क्या है मेरे पास, E I over E I minus one, और एन के बेस में क्या है, आई है, यानी एन के बेस में वही एलिमेंट है जो ई के बेस में है, यानी आई और आई। सिमिलरली हम लोग को इस तरीके से इसको करना होगा। अब ई है मेरा, ये किसके इक्वल था, ई आर के इक्वल था, it means E equals to E R, तो बेस में क्या आ गया, आर आ गया, तो यहाँ पे क्या आएगा, एन आर। अब इसमें देखो फर्स्ट पे क्या है, आर माइनस वन, तो यहाँ पे भी R minus one, and so on. जब आप करते जाओगे तो ई वन है यहाँ पे, ई का बेस कितना है वन, तो एन का बेस भी वन आएगा, तो ये आ गई मेरी सारी की सारी degree. It means E over F की जो डिग्री है वो कितनी आई है, फाइनाइट आई है। Thus E is finite extension over F. तो यही चीज़ तो हमें प्रूव करवा के दिखानी थी, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमें यही चीज़ बोला गया था कि आप प्रूव करवा के दिखाओ कि जो ई है वो फाइनाइट है किसके ऊपर, एफ के ऊपर, ठीक है। तो हमारा फर्स्ट पार्ट प्रूव हो गया। अब सेकंड, अब हम क्या करेंगे, रिजल्ट थ्री अप्लाई करेंगे। अब रिजल्ट थ्री क्या था, every finite extension is an algebraic extension but the converse is not true. तो ये चीज़ हम लोगों ने पहले भी डिस्कस की हुई है, इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ हमारे लास्ट टू लास्ट लेक्चर में ही, ठीक है। तो इसका क्या मतलब है कि हर एक फाइनाइट एक्सटेंशन Algebraic extension होगा ही होगा, ठीक है, लेकिन हर Algebraic extension finite extension हो ये ज़रूरी नहीं है। तो हम लोगों ने प्रूव कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पे अब हम लोगों ने प्रूव करवा दिया कि ई मेरा क्या है, फाइनाइट एक्सटेंशन है ओवर एफ। तो अब रिजल्ट थ्री से हम लोग ये बोल सकते हैं कि ई एक Algebraic extension भी है ओवर एफ, हेंस प्रूफ्ड। यानी हम लोगों को यही चीज़ तो सेकंड पार्ट में प्रूव करके देनी थी कि अगर ई मेरा फाइनाइट एक्सटेंशन है तो वो Algebraic extension भी होगा, एंड डन। तो यही तो हमारी स्टेटमेंट थी, हमें प्रूव करके देने थे और दोनों पार्ट हमारे प्रूव हो गए यहाँ पे, ठीक है गाइस। तो हम लोगों ने यहाँ पे तीन रिजल्ट यूज़ किए। पहला ये वाला, ठीक है, जिसमें हम लोगों ने ये चीज़ उठाई कि अगर कोई दो हमारे पास गिवन है फील्ड और सब फील्ड, मतलब अगर कोई फील्ड मेरे पास सब फील्ड की एक्सटेंशन है तो अगर इन दोनों के बीच में कोई भी एक और फील्ड आएगी तो वो मेरे पास जो एलिमेंट है फील्ड का वो उसके ऊपर भी Algebraic होगा। तो ये मेरा रिजल्ट वन था, हम लोगों ने इससे स्टार्ट किया, फिर हम लोगों ने इसके ऊपर हमारा रिजल्ट टू अप्लाई किया एंड देन रिजल्ट थ्री।
तो गाइज़ यहाँ पे हम लोगों की ये जो थ्योरम है ये कंप्लीट होती है। आप लोग इसको गो थ्रू करो। अगर आपके कोई भी डाउट्स आते हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हो, या फिर आप मुझे टेलीग्राम ग्रुप पे भी मैसेज कर सकते हो। जो लिंक है टेलीग्राम टेलीग्राम ग्रुप का वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ठीक है guys, thank you so much.